तो करल करने के लिए बालों को छोटी-छोटी सेक्षिन में डिवाइड कर लेंगे उसके बाद स्ट्रेटनर लेके और इस तरह से करल कर लेंगे हलके-हलके आतों से आपको जिस तरह के कल्स चाहिए अपके भारी और उसके बाद सेटिंग स्प्रेश आपको यूज़ कर लेना है ताकि यह है लोग टम तक रहे कल्ब जो भी आपके पास सेटिंग स्प्रेश हो आप यूज़ कर लेंगे इस तरह से आप अपने बालों को कर लें सारे बालों आप देख सकते हैं कितने अच्छे कल्स आ रहे हैं और सेटिंग स्प्रेश से अच्छे से सेट भी हो गया देखिए इस तरह से पूरे अपने बालों को कर लीजिए और देखे काफी अच्छा स्टेई है इसका अगर सेटिंग स्प्रेश यूज़ करेंगे तो आपके कल्स बहुत लंबे टाइम तक कर रहेंगे यह तो मेरे पास लोकल ही कोई है तो आप अपनी हिसाब से जैसा चाहेगे सकते हैं लेकिन अच्छा है इसका स्टेइंग पाउर इसका वीडियो पढ़ा चैनल पर आप चाहें तो देख सकते हैं थैंक यू फूर वोचिंग प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक य बाई